अंडा खाने का किसको किसको पसंद है भाई? चलो आज मैं बताती हूँ अंडे और पालक की एक ऐसी रेसिपी जिसे अगर आप एक बार बनाकर खिला देंगे ना तो हर बार आप लोग अंडे की यही रेसिपी बनाकर खाना पसंद करोगे। तो हे गाइस, प्लीज मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए अंडे की ये यूनिक रेसिपी बनाने के लिए हम लेंगे पालक। मैं यहाँ पालक की 250 ग्राम इस्तेमाल कर रही हूँ। पालक को अच्छे से धो लेना है और इसका पानी निकाल देना है। धो करके इसे रफली कट कर लेना है। हे गाइस, प्लीज आप लोगों को अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो इस तरीके से हमें इसको पालक को रफली कट कर लेना है। पालक और अंडे की कॉम्बिनेशन वाली ये रेसिपी नो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है, आप लोग जरूर ट्राई करना। अब पालक को एक ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसको पीस लेंगे। तो मैंने टमाटर की प्यूरी बनाई थी तो मैं उसी ग्राइंडर जार में डालकर इस पालक को पीस ले रही हूँ। तो ये देखिए पालक की प्यूरी हमारी बन करके रेडी हो गई। अब गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई, इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल, एक चौथाई चम्मच जीरा। मैं तेल का बहुत कम इस्तेमाल करती हूँ कोई भी सब्जी में। एक चौथाई चम्मच सौंफ। सौंफ खाने का शौकीन है तो डालिएगा, नहीं तो इसका टेस्ट इससे बहुत ही अच्छा आता है। एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। इन सबको हमें तब तक भुनना है जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है, तब तक के लिए प्याज को भुनना है। प्लीज अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, ये रेसिपी आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा। अंडे और पालक की ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। तब तक प्याज भुन रहा है तब तक हम कुछ मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तीन चार लहसुन और दो मीडियम साइज के टमाटर, एक इंच अदरक और तीन हरी मिर्च। हमें इन सबको एक ग्राइंडर जार में डालकर इनको पीस लेना है, एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो चलिए अब हम इनको पीस कर, ये देखिए पीस चुका है। टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का ये पेस्ट बनके रेडी हो गया है। अब चलिए जो गैस पर हमने चढ़ाया था ना प्याज भुनने के लिए, वो तो भुन चुका है। तो ये देखिए जैसे ही प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसाले एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच मीट मसाला पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद इसमें डालना है थोड़ा सा पानी, लगभग चाय पीने वाला कप से एक कप पानी हम इसमें डालेंगे ताकि मसाले भून जाए अच्छे से। अब एक मिनट के लिए पानी के साथ मसाले को भूनेंगे। एक मिनट जैसे ही मसाले भून जाए उसके बाद इसमें डालेंगे टमाटर, क्योंकि टमाटर भी अभी कच्चा है तो टमाटर को भी भुनना जरूरी है। टमाटर को डालकर मसाले के साथ हमें दो मिनट के लिए, दो से तीन मिनट के लिए हमें इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर मसाले के साथ में टमाटर को भी भुनना है। तो ये देखिए मसाले के साथ में हमें दो से तीन मिनट के लिए हमें इसको भुनना है ताकि टमाटर भी भुन जाए और मसाले भी भुन जाए। तो इसका ढक कर हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी होने वाली है, आप सभी को बहुत पसंद आएगी, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। पालक और अंडे की ये कॉम्बिनेशन वाली रेसिपी ना आप लोग कभी ट्राई नहीं किए होंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, इसके साथ स्वाद के अनुसार नमक, जितना आप लोग नमक खाना पसंद करते हो उतना डाल देना। उसके बाद इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करके अब इसमें डालेंगे जो हमने पालक की प्यूरी बना करके तैयार की है ना, तो पालक की पेस्ट इसमें डालेंगे। ये देखिए सारे पेस्ट को डालकर इसमें करेंगे मिक्स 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 मिक्स। बहुत टेस्टी लगता है, आप लोग जरूर ट्राई करना। पालक और अंडे की ये रेसिपी बहुत मज़ा आता है खाने में। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। पालक डाल करके इसको हमें लगभग अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद इसको ढककर सात से आठ मिनट के लिए पकाना है, क्योंकि पालक भी अभी कच्चा है, हमने पालक वगैरह बॉयल नहीं किया था। तो इनको हमें सात से आठ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे भुनना है और बीच बीच में देखते रहना है कि पालक चिपके ना कढ़ाई में। तो ये देखिए ये बीच बीच में मैं चला रही हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, पालक छिटका बहुत ज़्यादा उड़ता है, तो इसलिए इसे थोड़ा गैस का फ्लेम लो करके इसे चलाइएगा। इतना अच्छा खुशबू आ रहा था इसमें से, इतना अच्छा टेस्ट आ रहा था कि क्या बताएं। अब इसको ढक देंगे फिर से, क्योंकि हमने बीच बीच में देख रही हूँ सात से आठ मिनट जैसे हो जाएगा। और ये देखिए मैं बोली थी ना कि मैं तेल का बहुत कम इस्तेमाल करती हूँ, तो ये देखिए साइड साइड से थोड़ा थोड़ा सा तेल सेपरेट हो चुका है, यानी हमारे सारे मसाले और पालक भून चुके हैं। तो अब इसको क्या करेंगे, गैस का फ्लेम कर देंगे लो। लो फ्लेम पर हमें इसको इस तरीके से लगातार चलाते हुए दो मिनट और भूनना है। बस इस तरीके से क्या होता है ना, लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए दो मिनट भून लेंगे ना तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो दो मिनट के लिए इसे लगातार चलाते हुए हमें इसको दो मिनट के लिए भून लेना है। मैं किसी भी रेसिपी में ना तेल का इस्तेमाल बहुत कम करती हूँ। अगर आप लोग ज़्यादा तेल खाना पसंद करते हो तो आप अपने हिसाब से ही डालना। मैं देख लीजिएगा मेरे किसी भी रेसिपी में ना तेल बहुत कम रहता है, क्योंकि मैं तेल का इस्तेमाल बहुत कम करती हूँ। अब इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है।
ये देखिए लगातार चलाते हुए पालक और अंडे की ऐसी रेसिपी किसी ने ट्राई नहीं किया होगा, ज़रूर ट्राई करना, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि क्या बताए। जब मैं इस रेसिपी को पहली बार बनाई थी ना, सब लोग बोले थे कि वाह कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। उसके ऊपर से हम डालेंगे पानी। पानी अपने ग्रेवी के हिसाब से आपको कितनी ग्रेवी चाहिए, गाढ़ी चाहिए या फिर कितनी चाहिए। मैं कटोरी से एक कटोरी ग्रेवी का पानी का इस्तेमाल की हूँ ग्रेवी के लिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं थोड़ा गाढ़ी ग्रेवी बना रही हूँ, अगर आप पतली ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से देख लेना ग्रेवी आपको कितनी रखनी है। मेरे मैं मेरे को तो ग्रेवी गाढ़ी रखनी थी, इसलिए मैं एक कटोरी पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब पानी को अच्छे से कर देंगे मिक्स। ये क्या होता है ना कि ये रेसिपी मैं पहली बार बनाई थी ना, तो सब लोग बोले थे वाह यार पालक के साथ अंडे की बहुत ही अच्छी टेस्ट है, बहुत मजा आ रहा था खाने में। एक चम्मच डालेंगे भुने हुए कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हल्का तवा पर रोस्ट कर देंगे और इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते हैं तो धनिया पत्ता डाल सकते हैं। अब इसे हमें ढक कर तब तक रखना है जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए। तो ये देखिए इसमें बॉयल आ चुका है। अब इसका क्या करना है मैं बताती हूँ। मैं इसमें पांच अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैं इसमें पांच अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो साइड में अंडे रखेंगे। अब क्या करना है, इसको इस इस तरीके से कटोरी में तोड़ तोड़ के और बीच सेंटर से हमें अंडे को एक एक करके इस तरीके से डालते चलना है। ये देखिए इसी तरीके से अगर आप चाहे तो अंडे को सीधे तोड़ कर डाल सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना कभी कभार अंडा खराब निकलता है, इसलिए मैं पहले कटोरी में तोड़ लेती हूँ उसके बाद इसमें डालती हूँ। इस तरीके से पता चल जाता है कि अंडा कहीं सड़ा वगैरह नहीं है। अब एक एक अंडे को कटोरी में तोड़ तोड़ के एक एक साइड में इस तरीके से साइड साइड से हम डालते चलेंगे अंडे को ग्रेवी में। अब इसे ढक देंगे। ढक करके हमें करीब सात से आठ मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर, ताकि अंडे अच्छे से पक जाए। तो सात से आठ मिनट के बाद ये देखिए, वाह ओ my God, मेरे मुंह से तो पानी आ रहा था देख करके कब खा लूं मैं। तो ये देखिए अंडे पूरी तरीके से पक चुके हैं और देखा दिखा रही हूँ मैं आप लोगों को। ये देखिए, और ग्रेवी भी कहीं भी चिपका वगैरह नहीं है। ये देखिए अंडे की बहुत ही टेस्टी, आप इसे रोटी के साथ या चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। गैस का फ्लेम करेंगे बंद। बंद करके आप इसे रोटी के साथ चावल के साथ एंजॉय कीजिए। पूरे फैमिली के साथ बहुत मजा आता है खाने में, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। इसके ऊपर से आप चाहे तो क्रीम भी डाल सकते हैं या फिर हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मैं तो नहीं डाली क्योंकि इतना अच्छा इतना टेस्टी ऐसे ही लग रहा था, नहीं क्या बताए। तो इस तरीके से आप लोग अंडे और पालक की कॉम्बिनेशन वाली रेसिपी जरूर ट्राई करना। पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब।